गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं रितु अग्रवाल आपका Arora Classes के टीचिंग प्लेटफॉर्म पर स्वागत करती हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो चलिए आज हम अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए, इससे पहले की जो हमने क्लास की है उसके अंदर हमने हड़प्पा के बारे में जाना कि सिंधु घाटी सभ्यता को हम हड़प्पा सभ्यता क्यों कहते हैं। सबसे पहली बात हमने ये देखी। उसके बाद हमने ये देखा कि हड़प्पा कहाँ पर है, इसकी खोज किसने की थी, कहाँ कहाँ इसके <clears throat> इसके कितने स्टेप थे इसकी खोज के, और हमने ये भी देखा कि इसकी खुदाई से हमें क्या-क्या मिला, हमने ये सब देखा। आज हम नेक्स्ट, क्योंकि 1921 में जैसे हड़प्पा की खोज हुई थी, उसके जस्ट बाद में ही 1922 में मोहनजोदाड़ो की क्या हुई थी, खोज हुई थी। मोहनजोदाड़ो की क्या हुई थी, खोज हुई थी। आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं कि मोहनजोदाड़ो है क्या, यहाँ से हमें क्या-क्या चीज़ें मिली हैं, सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है। और दूसरी बात कि इसकी खोज किसने की थी। तो ये सब बातें आज हम डिस्कस करने वाली हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि इससे पहले की जो क्लास हमने की है हड़प्पा के बारे में वो आपको समझ में आ गई होगी और आपने याद भी कर लिया होगा। ठीक है, आज हम मोहनजोदाड़ो के बारे में पढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक पिक्चर है, इस पिक्चर के अंदर आपने देखा होगा दो चीज़ें बनी हुई हैं। एक है मोहनजोदाड़ो का जो हमें स्नानागार, स्नानागार समझते हैं, स्नान घर, वो उसकी पिक्चर यहाँ पे है। सेकंड नंबर पर हमने ये देख रहे हैं कि यहाँ पर एक क्या बना हुआ है, स्तूप बना हुआ है। तो जैसे जैसे क्लास आगे बढ़ती जाएगी हम वैसे वैसे इन चीज़ों के बारे में डिस्कस करते जाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले देखिए यहाँ पे एक मैप बना हुआ है इंडिया का। इंडिया के मैप के अंदर कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पर पहले से ही मेंशन की हुई हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर एक नदी बनी हुई है जिसका नाम है सिंधु नदी। आप देख रहे होंगे ये कौन सी नदी है, सिंधु नदी है। ठीक है, अब ये सिंधु नदी है, हमने उस दिन जब हड़प्पा किया था तो हमने हड़प्पा के बारे में देखा कि ये कौन सी नदी के ऊपर है, रावी नदी के ऊपर है। कौन सी नदी, रावी नदी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हड़प्पा कौन सी नदी के ऊपर है, तो रावी नदी के। आज हम जब मोहनजोदड़ो की बात कर रहे हैं तो मोहनजोदाड़ो कहाँ पर है, सिंधु नदी पर। कौन सी नदी पर, सिंधु नदी पर। कौन सी नदी, सिंधु नदी। और कहाँ पर, पाकिस्तान में। कहाँ पर है, पाकिस्तान में। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है क्योंकि जो हड़प्पा है वो आधुनिक पाकिस्तान का जो पंजाब प्रांत है, आधुनिक, क्योंकि आप सभी को ही पता है कि जब भारत का विभाजन हुआ था तो भारत दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया था। उस टाइम पे पंजाब का आधे मतलब आधा पार्ट कहाँ चला गया था? पाकिस्तान में चला गया था, ठीक है। इस वजह से हम क्या कहते हैं, आधुनिक पाकिस्तान का जो पंजाब प्रांत है, मतलब पंजाब जो पाकिस्तान में चला गया उसके बारे में हम बात कर रहे थे। तो हड़प्पा कहाँ पे है? आधुनिक पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में, ठीक है। लेकिन जब हम मोहनजोदड़ो की बात करते हैं तो मोहनजोदड़ो कहाँ पे है? पाकिस्तान में है। कहाँ पर है? पाकिस्तान में। कौन सी नदी? सिंधु नदी। कौन सी नदी? सिंधु नदी। कौन सा क्षेत्र है? सिंध क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र? सिंध क्षेत्र। और कहाँ पर? लरकाना जिला। कौन सा जिला है? लरकाना जिला। मतलब कि पाकिस्तान के सिंध क्षेत्र में, पाकिस्तान के सिंध क्षेत्र के लरकाना जिले में, कौन से जिला? लरकाना जिला, लरकाना जिला है। कौन सी नदी? सिंधु नदी। कौन सी नदी? सिंधु नदी। ध्यान रखिएगा, सबसे पहले तो ये आता है पाकिस्तान में, पाकिस्तान में कौन सा क्षेत्र है? सिंध क्षेत्र है। क्लियर? पाकिस्तान के सिंध क्षेत्र के लरकाना जिले में सिंधु नदी, कौन सी नदी? सिंधु नदी, ठीक है। और कहां पर? दाएं तट पे। दाएं समझते हैं, राइट। क्लियर? मतलब पाकिस्तान के सिंध क्षेत्र के लरकाना जिले में सिंधु नदी के दाएं तट पर कौन स्थित है? मोहनजोदड़ो। क्लियर? देखिए, अगर आपको मैप से याद होता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि देखिए मैप में जब हम किसी पिक्चर को देखते हैं तो हमें बहुत जल्दी याद होता है। तो मैप में ये देखिए, ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान में ये सिंधु नदी है, सिंधु नदी में ये सिंध क्षेत्र है, सिंध क्षेत्र की कौन सी नदी? सिंधु नदी के मोहनजोदड़ो क्या है? दाएं तट पर स्थित है। और कौन सा जिला? लरकाना जिला। क्लियर? बात समझ में आ गई? ये क्वेश्चन बहुत बार आता है कि मोहनजोदड़ो कहाँ पर स्थित है, तो पाकिस्तान के सिंध क्षेत्र के लरकाना जिले में सिंधु नदी के दाएं तट पर स्थित है। क्लियर? बात समझ में आ गई। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि सबसे पहले सिंध मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं। तो 1922 के अंदर किसने? राखल दास बनर्जी, राखल दास बनर्जी ने इसकी क्या की थी? खोज की थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? 1922 में राखल दास बनर्जी ने इसकी क्या की थी? खोज की थी। और खोज कैसे की वो भी सुन लीजिए। हुआ क्या था, राखल दास बनर्जी यहाँ पर एक बार विजिट करने गए हुए थे, तो उन्होंने यहाँ पर क्या देखा, एक स्तूप देखा।
ये क्या है? स्तूप है। ये क्या है? एक स्तूप है। ये स्तूप किसी शासक, शायद आपने नाम भी सुना होगा, कनिष्क का। अगर आपने नहीं भी सुना तो कोई बात नहीं, जैसे जैसे हम हिस्ट्री करते जाएंगे आपको इसके बारे में पता चल जाएगा। एक कुषाण शासक था, एक वंश था कुषाण, वहाँ का एक शासक था जिसका नाम था कनिष्क। कनिष्क ने यहाँ पर, मतलब इस सिंध क्षेत्र में एक स्तूप का क्या करवाया था, निर्माण करवाया था। क्लियर? तो राखलदास बनर्जी जब यहाँ आए तो उन्होंने जब यहाँ पे खुदाई की तो सबसे पहले इन्हें क्या मिला? स्तूप मिला। क्या मिला? स्तूप। आप देख रहे होंगे पिक्चर, ये स्तूप है। तो राखलदास बनर्जी को सबसे पहले यहाँ पर क्या मिला? एक स्तूप मिला। इस वजह से मोहनजोदाड़ो को हम क्या कहते हैं? स्तूप टीला। क्या कहते हैं? स्तूप टीला कहते हैं। क्लियर? बात समझ में आई? देखिए हम यहाँ पे देखते हैं, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इसकी खोज किसने की थी। खोज किसने की थी? राखल दास बनर्जी ने। बोलते जाइए आप साथ में। कब की थी? 1922 में। क्लियर? देखिए इसे हम किस किस नाम से जानते हैं। सबसे पहले इसे हम क्या कहते हैं? स्तूप टीला कहते हैं। स्तूप टीला क्यों कहते हैं? क्योंकि राखलदास बनर्जी ने जब यहाँ पे खुदाई की थी तो उन्हें सबसे पहले क्या मिला था? एक स्तूप मिला था। इस वजह से इसे हम क्या कहते हैं? स्तूप टीला भी कहते हैं। दूसरे नंबर पर इसे हम मृतकों का टीला कहते हैं। मृतकों का टीला, मृतकों का टीला। मृतकों मतलब यहाँ पर क्या हुआ था? देखिए मोहनजोदाड़ो जो एक शब्द है वो एक सिंधी भाषा का शब्द है। कौन सी भाषा का शब्द है? सिंधी भाषा का शब्द है। अगर हम इसे ट्रांसलेट करते हैं तो ये क्या बन जाता है? मृतकों का टीला बन जाता है। कैसे बन जाता है? देखिए हुआ क्या था, यहाँ पर राखलदास बनर्जी को बहुत ज़्यादा क्या मिले थे? कंकाल मिले थे। ठीक है, जब कोई व्यक्ति मर जाता है तो उस व्यक्ति के मरने के बाद हमें पूरी की पूरी क्या मिलती है? उसकी बॉडी मिलती है। ठीक है, बॉडी मिलती है, मतलब कोई भी हाथ पैर कटा हुआ नहीं है, मतलब नॉर्मल हमें एक बॉडी मिलती है। लेकिन मोहनजोदाड़ो में क्या हुआ था, हमें ऐसे ऐसे कंकाल मिले थे जिसका कोई पैर नहीं था, किसी का हाथ नहीं था, किसी की गर्दन कटी हुई थी। मतलब ये हम अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ पर कोई क्या हुआ था, युद्ध हुआ था, कोई आक्रमण हुआ था। उस आक्रमण में ये लोग क्या हुए थे, मारे गए थे और इस वजह से क्या बन गए, ये कंकाल बन गए। बात समझ में आई? इसे मृतकों का टीला इसलिए कहा जाता है, मृतकों मतलब मरे हुए का टीला। मरे हुए से मतलब यही है कि जब किसी का आक्रमण हुआ था तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा युद्ध हुआ, उस युद्ध में ये लोग क्या हुए थे, मारे गए। किसी की गर्दन है, किसी की कान है, किसी के नाक है, मतलब सब कुछ कुछ कटा हुआ है। तो इस वजह से इसे हम क्या कहते हैं, मृतकों का टीला कहते हैं। ठीक है, दूसरे नंबर पर इसे हम लाशों का ढेर भी कहते हैं, लाशों का ढेर भी कहते हैं। लाशों का ढेर समझते हैं, मतलब कि क्या बनी हुई है, लाशें हैं, इनका क्या हुआ है, ढेर लगा हुआ है इन लाशों का। ढेर समझते हैं मतलब बहुत सारी। तो इसे हम मृतकों का टीला तो कहते हैं, अगर हम नॉर्मल लैंग्वेज में याद करते हैं तो इसे हम लाशों का ढेर भी कहते हैं, क्योंकि हमें यहाँ से बहुत सारी क्या मिली हैं, लाशें मिली हैं। क्लियर, बात समझ में आई? इसे हम इसे हम ट्रेजेडी साइट भी कहते हैं। ट्रेजेडी समझते हैं? ट्रेजेडी मतलब कि ऐसी चीज़ जो हमें समझ में नहीं आई, मतलब कि यहाँ पर लाशें मिली, हमें कंकाल मिले, लेकिन वो कैसे आए, क्या ट्रेजेडी है इसके पीछे, क्या कारण है, इस वजह से हम इसे ट्रेजेडी साइट भी कहते हैं, क्योंकि हमें ये नहीं पता कि वो कंकाल कहाँ से आए, किस वजह से युद्ध हुआ। ट्रेजेडी मतलब जो चीज़ क्या रहती है, अंधेरे में रह जाती है, मतलब हमारे दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन लेकर आती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, ट्रेजेडी कहते हैं। इस वजह से इसे हम ट्रेजेडी साइट भी कहेंगे, क्योंकि यहाँ से जो हमें कंकाल मिले हैं, हमें इनके बारे में जानकारी नहीं मिली है कि ये कंकाल यहाँ पर कैसे पहुँचे या कौन सा युद्ध हुआ था। क्लियर, बात समझ में आई? तो इसे हम मृतकों का टीला भी कह देते हैं, इसे हम लाशों का ढेर भी कह देते हैं और इसे हम ट्रेजेडी साइट भी कह देते हैं। क्लियर। एक चीज और समझने वाली है कि मोहनजोदाड़ो को हम सिंधु घाटी सभ्यता का गलीचा कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता का गलीचा, सिंधु सभ्यता का इसे हम क्या कहते हैं, गलीचा। गलीचा समझते हैं? वो वाले गलीचे नहीं जो बिछे हुए होते हैं, वो वाले गलीचे नहीं मैं कह रही हूँ यहाँ पे, मैं गलीचे वो कह रही हूँ। यहाँ पे गलीचे से मतलब ये है कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो मोहनजोदड़ो स्थान है वहाँ से हमें वस्त्र निर्माण का क्या मिला है, कारखाना मिला है। वस्त्र निर्माण मतलब कपड़ा उद्योग, कुछ भी चीज़ अगर आप नोट करना चाहें तो नोट करते रहिएगा ताकि आपको जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो आपके नोटबुक में रहें, जिससे कि आपके इन फ्यूचर में काम आए। तो वस्त्र निर्माण का हमें क्या मिला, यहाँ पे कारखाना मिला, मतलब कि कपड़ा उद्योग का हमें क्या मिला है, कारखाना मिला है। बात समझ में आई? देखिए हमने कितने सारे नाम निकाल दिए। एक तो मृतकों का टीला इसे हम कहते हैं, लाशों का ढेर कह देते हैं, ट्रेजेडी साइट कह देते हैं क्योंकि इसके बारे में बहुत सारी ट्रेजेडी हैं। नेक्स्ट हम इसे सिंधु घाटी सभ्यता का क्या कहते हैं, गलीचा कहते हैं, क्योंकि मोहनजोदाड़ो से हमें वस्त्र निर्माण का क्या मिला है, कारखाना मिला है। क्लियर? बात समझ में आ गई? यहाँ तक समझ में आया आप सभी को कि मोहनजोदाड़ो की खोज किसने की, कब की, कहाँ पर है ये, सिंध क्षेत्र के लरकाना में, कौन सी नदी, सिंधु नदी, कौन से दाएं तट पर, कौन से दाएं मतलब राइट साइड। फिर इसे हम किस किस नाम से जानते हैं वो भी आपने देखा। अब हम बात करते हैं, इसे हम स्तूप टीला भी कहते हैं क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले हमें क्या मिला है, स्तूप मिला है। क्या मिला है, स्तूप मिला है, इस वजह से हम स्तूप टीला भी कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये, ये आप लोगों के लिए एक नया वर्ड होगा क्योंकि ये बहुत कम सुनने को आता है। सिंधु घाटी सभ्यता का गलीचा किसे कहते हैं, तो वो हम किसे कहते हैं, मोहनजोदाड़ो को कहते हैं। क्लियर? नेक्स्ट हम ये बात करते हैं कि यहाँ से हमें कौन-कौन सी क्या मिली है, चीज़ें मिली हैं, मतलब हमें यहाँ से क्या नया मिला है, तो वो सब देख लीजिए आप। देखिए हमें यहाँ से क्या मिला है, सबसे पहले हम ये बात करते हैं, ठीक है। इसे हम क्या कहेंगे, अवशेष, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसे हम एक ट्रिक के रूप में याद करेंगे। सबसे पहले सूती वस्त्र, ठीक है। दूसरे नंबर पर पुरोहित, पहले आप नोट कर लीजिए, उसके बाद मैं आपको इसके बारे में समझा दूंगी। थर्ड नंबर पर सूती वस्त्र, पुरोहित आवास, कुआं। चौथे नंबर पर स्नानागार, फिफ्थ नंबर पर अनागार, सिक्स नंबर पर चौड़ी सड़क, सेवन्थ नंबर पर सभा भवन, देखिए पहले यहाँ तक समझ लीजिए क्या चीज़ है। अगर आपको याद रखना है कि कैसे हम याद रखें कि हमें मोहनजोदाड़ो से क्या-क्या चीज़ें मिली हैं, तो सबसे पहले देखिए पुरोहित। पुरोहित मतलब क्या होता है? पंडित। क्या होता है? पंडित होता है। मतलब वो पंडित जो सूती वस्त्र धारण करते हैं, मतलब कुर्ता पजामा पहनते हैं, धोती पहनते हैं, वो क्या होती है? सूती होती है। क्या होती है? सूती होती है। तो जो पुरोहित है वो क्या करता है? सूती वस्त्र पहनता है। क्या करता है? सूती वस्त्र पहनता है। पहली बात ये, क्या पहनता है? सूती वस्त्र पहनता है। अब पंडित सबसे पहले क्या करते हैं? स्नान करते हैं। क्या करते हैं? स्नान मतलब कि नहाते हैं। तो नहाने के लिए वो जल कहाँ से लेके आते हैं? कुएं से। कहाँ से लेके आते हैं? कुएं से। बात समझ में आई? नहाने के लिए वो जल कहाँ से लेके आते हैं? कुएं से लेके आते हैं। मेरे कहने का मतलब ये है कि एक पंडित है जो क्या करता है? सूती वस्त्र धारण करता है, मतलब कि सूती वस्त्र पहनता है, चाहे वो धोती कुर्ता हो या फिर कुर्ता पजामा हो, जो भी हो, ठीक है। उस जो पंडित होता है सबसे पहले क्या करता है? नहाता है। तो नहाने के लिए क्या चाहिए? पानी चाहिए। तो वो पानी कहाँ से लेके आता है? कुएं से लेके आता है, ठीक है। कुएं से वो पानी लेके आया, उसने इस स्नान घर, स्नान घर जिसे हम क्या बोलते थे, वॉशरूम या बाथरूम बोल देते हैं, वहाँ पर उस पानी को डालता है और फिर वो क्या करता है? नहाता है। क्या करता है? नहाता है। बात समझ में आई? उसके बाद नहाने के बाद वो क्या करता है? अनागार, मतलब कि वो क्या करता है? ब्रेकफास्ट करता है या नाश्ता करता है या कुछ खाता है, ठीक है, अन्न ग्रहण करता है। उस अन्न ग्रहण करने के बाद में जो पंडित है वो कहाँ जाता है? सभा के लिए जाता है। कहाँ पे जाता है? सभा के लिए जाता है। मतलब उसने एक सभा आ, करनी है, सभा की क्या करनी है? लीडरशिप है, मतलब उस सभा का लीडर है, तो उसने सभा करनी है। तो वो पंडित जो है वो काफ़ी फेमस है, ठीक है। तो उस फेमस का पंडित का जब लोगों को पता चल जाता है कि ये पंडित है, वो सभा में आने वाला है, तो इस वजह से क्या हो जाता है? रश हो जाता है, मतलब भीड़ हो जाती है। उस भीड़ को काबू करने के लिए क्या बनाई जाती है? एक चौड़ी सड़क बनाई जाती है। बात समझ में आई? समझ में आ गया? मतलब एक पंडित है जो कपड़े सूती पहनता है, सूती पहनने के बाद मतलब सूती कपड़े पहनता है, वो सबसे पहले उठ के क्या करता है? नहाता है। नहाने के लिए क्या चाहिए उसको? जल चाहिए। तो वो कहाँ से लेके आता है? कुएं से लेके आता है। फिर कुएं से लाने के बाद वो नहा लेता है, उसके बाद वो क्या करता है? अन्न खाता है, मतलब अनाज रोटी खाता है। उसके बाद वो कहाँ जाता है? एक सभा में जाता है। सभा में जब जाता है तो वहाँ पे क्या हो जाता है? रश हो जाता है। तो वहाँ पे क्या बनाई जाती है? चौड़ी सड़क बनाई जाती है। ये तो होगी कहानी। अब मेरी बात सुन लीजिए। मोहनजोदाड़ो से हमें सबसे पहले क्या मिले? सूती वस्त्र मिले हैं। मतलब मैंने आपको पहले भी बताया कि इसे हम सिंधु घाटी सभ्यता का गलीचा कहते हैं, क्योंकि हमें वस्त्र निर्माण का यहाँ पे क्या मिला है? कारखाना मिला है। क्लियर। हमें एक पुरोहित आवास मिला है, मतलब इससे हमें पता चलता है कि जो पुरोहित होते हैं, जो पंडित होते हैं, वो उनका क्या मिला हमें? घर मिला है, यहाँ पे लोग रहते थे, ठीक है। हमें एक कुआं मिला है। देखिए मोहनजोदाड़ो में प्रत्येक घर में, मतलब आप मान के चलिए तीन घरों में एक कुआं मिला है। कहने का मतलब तीन घर बने हुए हैं, तीन घर बने हुए हैं। इन तीनों घरों का क्या है? एक कुआं है। तीनों घरों का क्या है? एक कुआं है। मतलब टोटल हमें 700 कुएं मिले हैं। कितने कुएं मिले हैं? 700 कुएं मिले हैं। कहाँ से? मोहनजोदाड़ो से। नेक्स्ट, मोहनजोदड़ो की जो सबसे इंटरेस्टिंग, जो आश्चर्यजनक इमारत है वो क्या है? उसका स्नानागार। क्या है उसका? स्नानागार। देखिए मोहनजोदाड़ो से हमें क्या मिला? स्नानागार मिला है। ये जो स्नानागार है, मैं आपको इसकी एक पिक्चर दिखाती हूँ, आप देखिए, देखिए ये स्नानागार है। आप ये स्नानागार देख रहे होंगे। इस स्नानागार के अंदर जो सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है वो यही है कि इस स्नानागार के अंदर उतरने और चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ कौन सी दिशा में है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि स्नानागार जो मोहनजोदड़ो से हमें स्नानागार मिला है उसमें उतरने के लिए और चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ कौन सी दिशा में हैं। तो देखिए एक ये रही दिशा और एक यहाँ पे जो इस साइड है, मतलब उत्तर और दक्षिण में क्या है, उतरने और चढ़ने के लिए क्या है, सीढ़ियाँ हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि हमें जो स्नानागार मिला है कहाँ से, मोहनजोदड़ो में, इसमें उतरने और चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ कौन सी दिशा में हैं, उत्तरी और दक्षिणी दिशा में, मतलब कि नॉर्थ और साउथ। क्लियर? पहली बात ये। दूसरी बात ये है कि मार्शल ने इसको क्या कहा है, मार्शल ने इस स्नानागार को क्या कहा है, विश्व की, क्वेश्चन आता है, आश्चर्यजनक कृति, विश्व की आश्चर्यजनक कृति कहा है मार्शल ने कि ये विश्व की आश्चर्यजनक संरचना है, एक निर्माण है जिसके बारे में कोई भी नहीं सोच सकता। पुराने जमाने की बात हो रही है यहाँ पे, इस टाइम की बात नहीं हो रही कि पुराने टाइम में, मतलब प्राचीन विश्व के अंदर अगर हम देखें तो प्राचीन विश्व की जो आश्चर्यजनक कृति है वो क्या है, इसका स्नानागार है। बात समझ में आई कि हमें मोहनजोदड़ो से एक स्नानागार मिला है जिसमें उतरने और चढ़ने के लिए क्या है, सीढ़ियां हैं, और मार्शल ने इसे क्या कहा है, विश्व की आश्चर्यजनक कृति कहा है। क्लियर, बात समझ में आई? देखिए उसके बाद हमने ये देखा यहाँ से हमें क्या मिला है, एक अनागार मिला है। क्या मिला है, अनागार मिला है, जो मोहनजोदड़ो की क्या है, एक सबसे बड़ी क्या है, इमारत है। क्लियर। यहाँ से हमें चौड़ी सड़क मिली है और हमें क्या मिला है, सभा भवन मिला है। क्लियर। वापस हम उसी कहानी पर आते हैं कि पंडित है, कपड़े पहनता है, नहाता है, उसके बाद सभा में जाता है। सभा में जब वो जाता है तो सबसे पहले क्या करता है, पशुपति शिव की क्या करता है, पूजा करता है।
पशुपति शिव की क्या करता है, वो पूजा करता है। मतलब आपको याद करवाने का तरीका है कि यहाँ से हमें पशुपति शिव की क्या मिली है, मोहर मिली है। देखिए आप एक स्लाइड देखिए यहाँ से, ये पशुपति शिव की हमें क्या मिली है, एक मोहर मिली है, पशुपति शिव की मोहर मिली है। कैसे पता लगा कि ये पशुपति शिव की मोहर है? देखिए हुआ क्या, आप शायद इसको अगर गौर से देखेंगे तो आपको ये दिख रहा होगा कि एक व्यक्ति है, ये इसका मुंह है, जो क्या करता है, ध्यान मुद्रा में बैठा है। ये देखो ध्यान मुद्रा में बैठा है ना, हम ऐसे बैठते हैं, ध्यान मुद्रा में बैठते हैं ना ऐसे, जैसे योग करते हैं, वैसे ही ये जो व्यक्ति है वो इस मुद्रा में बैठा है, ठीक है। ये पास में क्या है, हाथी है, ठीक है। इसी के पास में एक त्रिशूल है, ठीक है। मतलब ये सारी चीज़ें हमें किसकी तरफ, भगवान शिव की तरफ ये इंगित करती हैं, बताती हैं कि ये भगवान शिव की क्या है, मोहर है। क्योंकि जो सेम जो विशेषताएं बताई गई हैं वो सेम विशेषताएं क्या हैं, हमारे भगवान शिव की हैं। तो इस वजह से इस मोहर का समीकरण किसके साथ कर दिया गया, पशुपति शिव के साथ। किसके साथ कर दिया गया, पशुपति शिव। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पशुपति शिव की मोहर हमें कहाँ से मिली है, तो कहाँ से मिली है, मोहनजोदाड़ो से। और ये किससे बनी है, सेल खड़ी पत्थर, एक तरह का पत्थर है ये, जो पत्थर से बनी हुई है ये मोहर। और वो पत्थर कौन सा है, सेल खड़ी का। नाम क्या उस पत्थर का, सेल खड़ी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पशुपति शिव की मोहर हमें कहाँ से मिली, मोहनजोदाड़ो से। किसकी बनी हुई है ये, सेल खड़ी की। बात समझ में आ गई, ठीक है। वापस हम उसी स्लाइड पे पहुंचते हैं। देखिए हमने ये देखा, हमने ये देखा कि यहाँ पर पशुपति शिव की क्या मिली है, मोहर मिली है, ठीक है। अब जब वो पंडित सभा में जाते हैं तो वहां पर कुछ नृत्यकियां, नृत्यकियां मतलब जो डांस करती हैं, वहां पर एक नृत्यकी थी जिसने क्या किया था, डांस किया था। मतलब कुछ नृत्यकियां होती हैं, हमें यहाँ से क्या मिली हैं, कांसे की नृत्यकी की मूर्ति मिली। कांसे की नृत्यकी की हमें क्या मिली है, यहाँ से मूर्ति मिली है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहली बात, ये किसकी बनी हुई है, कांसे की, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता है क्या है, कांस्य सभ्यता है। क्योंकि यहाँ पर जब तांबे को प्लस टीन को आपस में मिलाया गया तो किसका आविष्कार किया गया? कांसे का। समझ में आई? तो सिंधु घाटी सभ्यता एक, हम सिंधु घाटी सभ्यता को क्या कहते हैं? कांस्य सभ्यता कहते हैं। तो इस वजह से यहाँ से हमें कांसे की क्या मिली है? जब सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने तांबे और टीन को आपस में मिला दिया तो किसका आविष्कार किया? कांसे का। तो कांसे की हमें नृत्य की, मतलब डांस करने वाली जो नृत्य करती हैं उनकी हमें क्या मिली है? यहाँ से मूर्ति मिली है। बात समझ में आई? तो ये पिक्चर भी मैं आपको दिखा सकती हूँ। देखिए ये क्या है, एक कांसे की है, ये कांसे की बनी हुई है और ये जो कांसे, ये कांसे की बनी हुई है और ये क्या है, नृत्य की मुद्रा में दिखाई दे रही है। देखिए यहाँ पर मेरा पिक्चर लाने का मतलब यही था ताकि आप लोगों को पता चले कि, कि किस तरह की, क्योंकि जब हम पिक्चर देखते हैं तो हमें बहुत जल्दी याद हो जाता है। तो ये जो पिक्चर जो मैंने आपको दिखाई है इससे आपको पता चल रहा है कि कांसे की, ये क्या है, कांसे की है और नृत्यकी की मूर्ति हमें कहाँ से मिली है, मोहनजोदाड़ो से मिली है। क्लियर? देखिए अब वही बात हम यहाँ पर लेके आते हैं कि पशुपति शिव, ठीक है, कांसे की नृत्यकी की मूर्ति। नेक्स्ट हम बात करते हैं, यहाँ पर हमें मलेरिया के साक्ष्य मिले हैं और हम यहाँ पर बात करते हैं हमें लाशों का क्या मिला है, ढेर मिला है। लाशों का क्या मिला है, हमें ढेर मिला है। बात समझ में आई? अगर आप इसको कहानी के रूप में याद करते हैं तो जो पंडित हैं वो सभा में जाते हैं, सबसे पहले पशुपति शिव की पूजा करते हैं, वहाँ पर कुछ डांस करने वाली नृत्यकी आती हैं जो क्या है, मतलब कांसे की हैं, ठीक है। उन नृत्यकियों में से एक को क्या होता है, मलेरिया रोग होता है, मतलब एक जो है वो लेडी मलेरिया रोग से ग्रसित होती है, उसे मलेरिया रोग हो जाता है। तो उस जब उसे मलेरिया रोग होता है तो सारों को क्या हो जाता है, वो मलेरिया, क्योंकि मलेरिया फैल जाता है, इस वजह से सभी क्या हो जाते हैं, मलेरिया से ग्रसित हो जाते हैं और इस वजह से क्या बन जाता है, लाशों का ढेर बन जाता है। क्लियर? मतलब देखिए कितना इजी तरीके से हमने इसको याद कर लिया कि एक पुरोहित है जो सूती कपड़े पहनता है, उस कुएं से जल लेता है, वो स्नान करता है, फिर वो नाश्ता करता है, उसके बाद वो एक सभा लगाता है। वो सभा कहाँ पे होती है, एक चौड़ी सड़क पे होती है क्योंकि बहुत ज़्यादा रश हो जाता है। उसके बाद वहाँ पे जब वो पंडित जाता है तो उसे क्या, एक पशुपति शिव की पूजा करता है, मतलब उस सभा की शुरुआत करता है। फिर कुछ नृत्य करने वाली लेडीज़ आती हैं, उसके बाद उन नृत्य करने वाली लेडीज़ में एक मलेरिया रोग से पीड़ित होती हैं, इस वजह से सारे क्या हो जाता है, मलेरिया फैल जाता है और उस मलेरिया से लाशों का ढेर बन जाता है। क्लियर? बहुत इजी तरीके से हमने इसे याद कर लिया। और अगर आप वैसे याद करना चाहते हैं तो देखिए यहाँ से हमें मलेरिया रोग के क्या मिले हैं, साक्ष्य मिले हैं, मतलब हमें पता, हमें कुछ ऐसे कंकाल भी मिले हैं जब हमने इनका एक्सपेरिमेंट किया, पोस्टमार्टम किया, तो हमें पता चला कि यहाँ के लोग क्या थे, मलेरिया से ग्रसित थे। और फिर बाद में जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि यहाँ से हमें लाशों का क्या मिला है, ढेर मिला। क्लियर, बात समझ में आ गई। तो ये सब चीज़ें जो हमें मोहनजोदड़ो से मिली हैं। उसके बाद एक चीज़ मैं आपको और यहाँ पे बता दूँ कि सबसे पहले हड़प्पा की खोज हुई थी 1921 में, उसके बाद मोहनजोदड़ो की खोज हुई थी 1922 में। इस वजह से इन दोनों को ही, मतलब हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को क्या कहा जाता है, संयुक्त राजधानी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, संयुक्त राजधानी कहा जाता है। क्लियर? मतलब सिंधु घाटी सभ्यता की अगर क्वेश्चन आता है सिंधु घाटी सभ्यता की संयुक्त राजधानियां कौन सी हैं, तो वो कौन सी है, पहली है हड़प्पा और दूसरी कौन सी है, मोहनजोदड़ो। क्लियर, बात समझ में आ गई। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का जो टॉपिक है, हमने जो मोहनजोदड़ो किया है वो आपको समझ में आ गया हो। अगर कोई भी आपको डाउट रहता है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में अपने जो डाउट हैं वो नोट कीजिए, ताकि मुझे भी पता चले कि आपके क्या-क्या डाउट्स रह गए हैं। और अगर आपको ये क्लास पसंद आई हो, अगर आपको कुछ समझ में आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इस चीज़ को शेयर कीजिए, साथ ही साथ Arora Classes के टीचिंग प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब कीजिए। और सबसे बड़ी बात, मैं हमेशा कहती हूँ कि कमेंट करना ना भूलें, जिससे कि हमें पता चले कि आपको ये टॉपिक समझ में आया है या नहीं आया। तो इसी के साथ हम नेक्स्ट नए वीडियो के साथ, नए इंफॉर्मेशन, नई अच्छी जानकारी के साथ हम जल्द ही मिलेंगे। तो थैंक यू सो मच।